ऑल राइट गाइस, तो अभी तक हम लोगों ने what is Spring and Spring modules के बारे में कंप्लीट चीज़ें जानी है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे spring IOC container. Spring container क्या होता है, ये क्या काम करता है और क्या-क्या चीज़ें इसे मिलती हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए बिना किसी टाइम को वेस्ट हुए वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें जानना होगा spring container क्या है। सो spring container एक प्री डिफाइंड प्रोग्राम है, या फिर इसको बोल सकते हैं ये एक spring framework का एक कंपोनेंट है जो हमें मिल जाता है स्प्रिंग के साथ, spring framework के साथ मिल जाता है। That means ऐसा कह सकते हैं जैसे जेवीएम के साथ बहुत सारे प्रोग्राम्स हमें मिलते थे, गार्बेज कलेक्टर हो गया और ऐसा करके बहुत सारे प्रोग्राम्स मिलते थे जो गार्बेज को क्लीन करते थे और भी बहुत सारे काम करते थे। वैसे ही spring framework के साथ हमें spring container नाम का, spring IOC container नाम का एक प्रोग्राम या फिर कंपोनेंट हमें मिल जाता है जो कुछ कामों के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। That means कुछ काम करने के लिए होता है, जैसे ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट करना हुआ, अगर ऑब्जेक्ट क्रिएट हो जाएंगे तो उसको मेमोरी में होल्ड करके रखेगा। सो ऑब्जेक्ट क्रिएशन हो गया, मेमोरी में ऑब्जेक्ट्स को होल्ड करने का काम हो गया, और अगर ज़रूरत पड़ी तो ये क्या कर सकता है, ये एक ऑब्जेक्ट को दूसरे ऑब्जेक्ट के अंदर इंजेक्ट भी कर सकता है। That means ये डिपेंडेंसी इंजेक्शन का भी काम कर सकता है। तो बेसिक तीन काम ये करेगा, create the object, hold them in a memory and inject them in another object as required. इसका मतलब ये मेंटेन करता है किसी भी ऑब्जेक्ट की लाइफ साइकिल को। जब से ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है और जब तक वो ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉय नहीं हो जाता तब तक की सारी स्टेजेस spring container क्या करता है, खुद से मेंटेन करता है। आपको कुछ भी नहीं करना, आपको बस इस spring container को दो चीज़ें बतानी है, ये सारा काम कर देगा। सबसे पहली चीज़ हमें क्या बतानी होती है भाई, सबसे पहली चीज़ हमें बतानी है स्प्रिंग, सबसे पहली चीज़ हमें बतानी है बीन्स। That means हमें spring container को ये बता देना है कि कौन कौन सी बीन्स या फिर जावा की पोजो क्लासेस उसे मैनेज करनी है। तो हम स्प्रिंग बीन की सारी कॉन्फ़िगरेशन बता देंगे, और दूसरी चीज़ हम लोग इसको बता देंगे कॉन्फ़िगरेशन फाइल या फिर एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन कह सकते हैं। तो दो चीज़ को दे देंगे, बीन्स की इंफॉर्मेशन एंड कॉन्फ़िगरेशन की इंफॉर्मेशन। कॉन्फ़िगरेशन की इंफॉर्मेशन में बेसिकली हम लोग ये बताएंगे कि कौन सी बीन किस चीज़ पे डिपेंडेंट है, ये सारी चीज़ हम लोग बता देंगे। और फाइनली ये क्या करेगा, स्प्रिंग spring container जो है वो इस कॉन्फ़िगरेशन का यूज़ करेगा, क्योंकि इसके अंदर हमने बता दिया कि कौन सा ऑब्जेक्ट किस ऑब्जेक्ट पे डिपेंड कर रहा है। सो ये क्या करेगा, इन बीन्स का ऑब्जेक्ट बनाएगा और ज़रूरत पड़ने पे इनको अपने हिसाब से जैसा हम लोगों ने कॉन्फ़िगरेशन में बताया था वैसा ही क्या करेगा, उनमें इंजेक्शन इंजेक्ट कर देगा, सो that हम लोग क्या कर पाएँ, इसको यूज़ कर पाएँ। जब इंजेक्शन वगैरह फाइनली कर देगा तो यहाँ पे रोल आएगा हमारे एप्लीकेशन की। तो हमारा एप्लीकेशन जो होगा मेन एप्लीकेशन, उस वो जो मेन एप्लीकेशन है वो, क्योंकि ये सारे ऑब्जेक्ट रेडी हैं, सब में इंजेक्शन जिसकी ज़रूरत थी वो कर चुका है उसी कंटेनर, तो ये क्या कर सकता है, ये इन ऑब्जेक्ट्स को गेट करके यूज़ कर सकता है। सो बेसिकली मैं फिर से रिवाइज कराना चाहूँगा, फिर से बताना चाहूँगा, spring container एक प्री डिफाइंड प्रोग्राम्स है जो हमें मिल जाता है spring framework के साथ, और ये रिस्पॉन्सिबल होता है बेसिकली Object, creating the objects, दूसरा holding them in a memory, injecting them into another object as required. That means it the complete life cycle of the object from creation to destruction is maintained by Spring IOC container. और spring container को दो चीजें देनी होती हैं, beans that means pojos and XML configuration. XML configuration में हमें ये बताना होता है बेसिकली कौन सा बीन किस पे डिपेंडेंट है, कौन कौन सी प्रॉपर्टीज है उसके अंदर, ये सारी चीजें वैल्यूज हमें डिफाइन करनी होती है। सो स्प्रिंग क्या करेगा, spring container इन इस कॉन्फ़िगरेशन की का हेल्प लेगा और बीन्स के ऑब्जेक्ट्स को यहाँ पे बनाएगा, लाइफ साइकिल मेंटेन करेगा और इनको इंजेक्ट भी एक दूसरे के अंदर करता रहेगा। अब बेसिकली हमारा एप्लीकेशन जो कोड होगा, मेन प्रोग्राम, वो इन सारे एप्लीकेशन को यूज़ करेगा कि ये इन सारे ऑब्जेक्ट्स को यूज़ करेगा। बस हमको इसके अंदर कुछ नहीं करना, हमें सिंपली बीन्स लिखनी है और उनकी कॉन्फ़िगरेशन लिखनी है और मेन लिखना है। ये मेंटेनेंस spring container खुद से कर लेगा। अब बात करते हैं spring container. तो यहाँ पे हमें स्प्रिंग के अंदर एक मिलेगा एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट। ये बेसिकली रिप्रेजेंट करता है हमारा Spring IOC container. That means ये एक इंटरफेस है जो रिप्रेजेंट करता है कि हमारा IOC container, that means यही हमारी हेल्प करेगा। हालांकि हालांकि एक बीन फैक्ट्री भी होता है, लेकिन इस एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट के पास बीन फैक्ट्री की सारी चीज़ें है ऑलरेडी। सो हम लोग इसकी बात कर रहे हैं, इसका मतलब बीन फैक्ट्री की ही बात कर रहे हैं। तो एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट बेसिकली एक्सटेंड कर रहा होता है बीन फैक्ट्री को, तो उसकी प्रॉपर्टीज तो हैं ही इसके पास, साथ ही साथ में इसकी एडिशनल प्रॉपर्टीज भी हैं। So it represents our context, that means it represents our IOC container, और ये एक इंटरफेस है, तो हम लोग इसका ऑब्जेक्ट बनाएंगे। That means हम लोग क्या कर पाएंगे, हम लोग कंटेनर से वैल्यूज को निकाल पाएंगे। जिस कंटेनर के अंदर ऑब्जेक्ट्स होंगे तो उन ऑब्जेक्ट्स को हम लोग निकाल सकते हैं, किसकी हेल्प से, एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट की हेल्प से। बट दिक्कत यह है कि ऑब्जेक्ट हम लोग नहीं बना सकते मजबूरी में, क्योंकि ये एक इंटरफेस है और इंटरफेस का ऑब्जेक्ट हम लोग क्रिएट नहीं कर सकते चाह कर भी। सो हम लोग को इसकी किसी न किसी सब क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना पड़ता पड़ेगा। सो हमारे पास बहुत सारी सब क्लास हैं जिसके जिसके नीचे सबसे पहली क्लास है जो जिसको हम लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं वो है class path XML application context, class path XML application context. दूसरी क्लास है एनोटेशन कॉन्फिग एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट और तीसरी क्लास है file system XML application context. ये तीनों अपनी अपनी जगह पे यूज होती हैं। तो किस लिए यूज होती है, ध्यान से देखिए। सबसे पहले जो क्लास थी हमारी class path XML application context, ये जो है ये जो है ये ये सर्च करती है सर्च करती है एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन को जावा के क्लास पाथ से। सो, हम लोग अगर एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन अपने क्लास पाथ में रखना चाहते हैं और उसके अंदर हम लोग कॉन्फ़िगरेशन डिफाइन करना चाहते हैं तो सिंपली हम लोग को यूज करना पड़ेगा Class path XML application context, that means it scans या searches for the XML configuration in Java class path. और अगर मैं एनोटेशन कॉन्फ़िग की बात करूं तो ये तो ये बेसिकली सर्च करता है एनोटेशन कॉन्फ़िग एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट को उन बीन्स को जिसपे हम लोगों ने एनोटेशन यूज़ किया है। सो हम लोग एनोटेशन अगर यूज़ कर रहे हैं तो हम लोग इस वाली चीज़ की हेल्प लेंगे, क्योंकि ये बेसिकली ये बेसिकली बीन को सर्च करता है जिस हम लोगों ने यूज़ किया है एनोटेशन उस केस में। और ये लास्ट वाला file system XML application context, ये बेसिकली सर्च करता है कॉन्फ़िग फाइल को कहाँ से, फाइल सिस्टम से। तो किसी हम लोग फाइल से अगर कॉन्फ़िगरेशन फाइल को सर्च करना चाहते हैं सो हम लोग यूज़ कर सकते यूज़ कर सकते हैं क्या, file system XML application context. तो बेसिकली हम लोग, क्योंकि हम लोग एक्सएमएल लिखेंगे और बहुत ज़्यादा एक्सएमएल लिखेंगे तो ऑब्वियसली बात हम लोग एक्सएमएल रखें क्लास पाथ में, तो हम लोग को हमेशा क्या यूज़ करना होगा, class path XML class path XML application context, यही हम लोग मोस्टली यूज़ करेंगे और यही हम लोग यूज़ करके काम करेंगे। सो बेसिकली एक बार मैं फिर से रिवाइज कर देता हूँ, spring container pre defined programs है जो बेसिकली ऑब्जेक्ट्स के लाइफ साइकिल को मैनेज करेगा, डिपेंडेंसी इंजेक्शन प्रोवाइड करेगा और जिसकी हेल्प से हमें रेडी टू यूज ऑब्जेक्ट्स मिल जाएंगे और हम अपने एप्लीकेशन में उन्हें गेट कर लेंगे, हम लोग को ऑब्जेक्ट्स बनाने नहीं पड़ेंगे। एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट रिप्रेजेंट करता है हमारे किसको, हमारे IOC container को, और ये इसकी इंप्लीमेंटेशन तीन तरीके से मोस्टली दी गई जिसको कॉमनली हम लोग यूज़ करते हैं, class path XML application context. Basically ये स्कैन करता है हमारी एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन को from the Java class path. Annotation config application context जो है वो बेसिकली उन बीन्स को स्कैन करता है जिसमें हम लोगों ने यूज़ किया हो annotations, and file system XML application context हम लोग को अगर file configuration file file system से स्कैन करानी है तो यूज़ करना। सो होपफुली आपको ये समझ में आ, आ गया होगा कि spring IOC container क्या है। नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग प्रैक्टिकल करेंगे, कुछ और चीज़ें समझेंगे, फिर हम लोग समझ पाएंगे एक्चुअली में स्प्रिंग काम कैसे करता है, और थोड़ा सा प्रैक्टिकल करेंगे तो चीज़ें और समझ में आई। इस वीडियो में इतना रखते हैं। अगर आपको चीज़ समझ में आई तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ में। तब तक के लिए बाय बाय।